Hello friends, welcome to my channel wifi concept. तो आप सभी को हमारे चैनल wifi concept में स्वागत है। तो गाइज आज हम लोग Current affair का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं। टॉपिक है वर्तमान में कौन क्या है। तो वर्तमान में भारत के कौन क्या है या 2020 में जो भी चेंजेज हुए हैं इसमें वो सारे यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है, ठीक है। सितंबर 2020 तक, ठीक है, अपडेटेड 50 प्लस वर्तमान में कौन क्या है Current affair. तो वर्तमान में कौन क्या है अभी यह आपको जो है 50 प्लस यहाँ पर लिया गया है, ठीक है। और यह सारे जो है अपडेटेड है, कुछ पिछला भी है, कुछ चेंजेज हुए हैं वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड है, ठीक है। तो आप लोग को जो है इस टॉपिक को अच्छे से कवर करना है, क्योंकि आप लोग को पता ही है रेलवे हो या फिर NTPC हो या फिर group D हो या फिर कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन Current affair से बनते हैं, ठीक है। तो आप लोग को ध्यान से देखना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्तमान में वित्त सचिव कौन है, तो अजय भूषण पांडे जी हैं, ठीक है ना। वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, अजीत डोभाल है। तो इसी तरह से हम लोग यहाँ पर 50 से ज़्यादा यहाँ पर क्वेश्चन देखने वाले हैं कि कौन कौन से पद पर है, ठीक है। तो आप लोग जो है देखिए और बने रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका है, सबसे पहले हम लोग देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे संवैधानिक पदाधिकारी, ठीक है, कौन कौन है। फिर देखेंगे हम लोग, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे न्यायिक प्रमुख, फिर देखेंगे हम लोग न्यायिक, फिर संसदीय प्रमुख को देखेंगे, फिर संसदीय प्रमुख, फिर प्रमुख निर्वाचन आयोग के बारे में जानेंगे कौन कौन से पद पर है, ठीक है। फिर देखेंगे कौन सलाहकार है, कौन सचिव है, कौन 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 से पद पर कौन कौन सचिव है, ठीक है। तो ये सारे इस तरह हम लोग टॉपिक के हिसाब से देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं संवैधानिक पदाधिकारी कौन है। तो चलिए, आप लोग को पता ही है अभी भारत के प्रधानमंत्री कौन है, ये सब ये जो है संवैधानिक पदाधिकारी के अंदर आते हैं। तो भारत के प्रधानमंत्री हमारे श्री नरेंद्र मोदी है। यह कितने नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं, तो ये पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं। तो इसको ध्यान में रखना है खास करके, ठीक है, कि यह कितने नंबर के प्रधानमंत्री हैं, तो पंद्रहवें नंबर के हैं। हमारे अभी राष्ट्रपति कौन है, रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद अभी वर्तमान कोविंद जो है यह वर्तमान में हमारे राष्ट्रपति है और यह चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति है, ठीक है। तो नंबर कितने नंबर के ये भी आपको ध्यान में रखना है। और आपको पता होगा कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी का निधन हो गया, तो आपको उसको भी ध्यान में रखना है। और उपराष्ट्रपति अभी हमारे कौन है, तो वर्तमान में भी हमारे उपराष्ट्रपति है श्री वेंकैया नायडू, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला है न्यायिक प्रमुख में हम लोग देखते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अभी वर्तमान में बने हैं शरद अरविंद बोबडे, ठीक है। तो पहले था रंजन गोगोई, ठीक है, उसके बाद अभी जो है परिवर्तन होकर के शरद अरविंद बोबडे बने हैं। तो इसको आप लोग को ध्यान में रखना है और यह नए हैं तो इसलिए यह क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि भारत के अभी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो शरद अरविंद बोबडे है, ठीक है। चलिए अगला है आपका महान न्यायवादी। तो वर्तमान में भारत के महान न्यायवादी है अभी के के वेणुगोपाल। कौन है, के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल जो है वर्तमान में भारत के कौन है, महान न्यायवादी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला है आपके पास महाधिवक्ता। वर्तमान में अभी भारत के महाधिवक्ता कौन है, यानी कि सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। भारत का सॉलिसिटर जनरल यानी महाधिवक्ता अभी कौन है, तो तुषार मेहता है। तुषार मेहता भारत के भी वर्तमान में महाधिवक्ता है, ठीक है गाइज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आपके पास है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का अध्यक्ष। तो बताइए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अभी जो है आदर्श कुमार गोयल बहुत दिन से बने हुए हैं इस पद पर, ठीक है ना। आदर्श कुमार गोयल, आदर्श कुमार गोयल जो है यह हरित क्रांति न्यायाधिकरण का अध्यक्ष यानी कि एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, ठीक है। तो यह क्वेश्चन आपको पूछ भी सकता है, तो आप लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला है आपके पास, अब संसदीय प्रमुख के बारे में देखते हैं। अब न्यायिक प्रमुख कंप्लीट हो गया, अब हम लोग देखेंगे संसदीय प्रमुख के बारे में। तो संसदीय प्रमुख में है राज्यसभा का सभापति कौन है? तो वर्तमान में अभी हमारे भारत में राज्यसभा के सभापति है वेंकैया नायडू। कौन है? वेंकैया नायडू। क्योंकि उपराष्ट्रपति जो होता है, अभी वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू है। तो हमारे उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति बनते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति बनते हैं। तो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, इसलिए राज्यसभा के सभापति कौन हो गए? वेंकैया नायडू, ठीक है। उसी प्रकार राज्यसभा के उपसभापति अभी कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। हरिवंश नारायण सिंह जो है अभी उप उपसभापति है राज्यसभा के, ठीक है। हमारे सभापति कौन है? वेंकैया नायडू, और उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। इसी प्रकार राज्यसभा का महासचिव कौन है? तो अभी वर्तमान में हमारे महासचिव है देश दीपक वर्मा। कौन है? देश दीपक वर्मा। तो राज्यसभा का अगर सभापति पूछा जाए तो वेंकैया नायडू, अगर राज्यसभा का उपसभापति पूछा जाए तो हरिवंश नारायण सिंह, और राज्यसभा का महासचिव पूछा जाए तो दीपक वर्मा आपको बताना है, ठीक है, और इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आपके पास संसदीय प्रमुख में ही लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? तो देखिए लोकसभा का अध्यक्ष अभी कौन है? ओम बिरला है, आप लोग को पता होना चाहिए। ओम बिरला अभी है हमारे लोकसभा के अध्यक्ष, यानी कि लोकसभा स्पीकर जो है वह ओम बिरला है। लोकसभा के महासचिव कौन है? तो स्नेहलता श्रीवास्तव, ठीक है। स्नेहलता श्रीवास्तव जो है लोकसभा के महासचिव है, और इसको याद रखिएगा क्योंकि यह पहली महिला है जो लोकसभा का महासचिव बनी है। भारत की कोई ऐसी पहली महिला है जो लोकसभा के महासचिव बनी है, और वह कौन है? तो स्नेहलता श्रीवास्तव। तो स्नेहलता श्रीवास्तव जो है अभी लोकसभा का महासचिव है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला अब निर्वाचन आयोग से हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। संसदीय प्रमुख अब खत्म हो गया, अब निर्वाचन आयोग। तो निर्वाचन आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है वह है सुनील अरोड़ा। कौन है? सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा जो है अभी वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यह कितने नंबर के वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त है? तो यह तेईसवें नंबर के वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, ठीक है। सुनील अरोड़ा मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, तेईसवां नंबर का, आपको याद रखना है। चुनाव आयुक्त, मैं यहाँ पर दो से तीन बार इसलिए रिपीट करता हूँ, दो से तीन बार रिपीट करने से क्या हो रहा है, आपको याद भी हो जा रहा है, ठीक है। वीडियो देखने के साथ साथ आपको याद भी हो जा रहा है, तो इसलिए मैं यहाँ पर आपको दो से तीन बार रिपीट करके बताता हूँ, ठीक है। तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? सुनील अरोड़ा है, ठीक है। और यह कितने नंबर के हैं? तेईसवें नंबर के। अब वर्तमान में चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में चुनाव आयुक्त अभी हम लोग का है भारत का वर्तमान में चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा और राजीव कुमार है, ठीक है। तो एक अशोक लवासा थे जो कि अभी हट गए हैं और वो है जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है उसके सीईओ बन गए हैं अशोक लवासा। अशोक लवासा पहले चुनाव आयुक्त में एक था अशोक लवासा, जो अभी बन गए हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक के सीईओ, ठीक है। तो अभी चुनाव आयुक्त में कौन है? सुशील चंद्रा और राजीव कुमार, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। इसके स्थान पर एक कौन आया है? राजीव कुमार आया है अशोक लवासा के स्थान पर। तो यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्तमान में चुनाव आयुक्त कौन है? तो राजीव कुमार है और सुशील चंद्रा, तो ध्यान में रखना है। तीसरा आपका इसमें पूछा जाता है उप चुनाव आयुक्त। उप चुनाव आयुक्त कौन है अभी? तो चंद्रभूषण कुमार और उमेश सिंह, ठीक है। चंद्रभूषण कुमार और उमेश सिंह ये जो है हमारे उप चुनाव आयुक्त है। कौन है? उप चुनाव आयुक्त। तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो गया सुनील अरोड़ा, चुनाव आयुक्त हो गया सुशील चंद्रा एवं राजीव कुमार और उप निर्वाचन उप चुनाव आयुक्त हो गया चंद्रभूषण कुमार एवं उमेश सिंह, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला आप देखेंगे हम लोग सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख के बारे में। तो सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख में सबसे पहले है वायुसेना अध्यक्ष। तो वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष है हमारे आर के एस भदौरिया और यह कितने नंबर के हैं? छब्बीसवें नंबर के हैं और यह अभी हाल ही फिलहाल बने हैं। तो यह क्वेश्चन आप लोग जो है इसको जो है नोट करके रखिएगा, हो सकता है कि पूछा जाए, ठीक है। तो वायुसेना अध्यक्ष वर्तमान में अभी कौन है? आर के एस भदौरिया और यह छब्बीसवें नंबर का है। और इससे पिछले जो था वायुसेना अध्यक्ष वह कौन था? शायद वह जो था कौन था वायुसेना अध्यक्ष पिछले बार जो था, पूर्व वायुसेना अध्यक्ष कौन था? तो वह था B S Dhanoa. B S Dhanoa पूर्व सेना अध्यक्ष था, वायुसेना अध्यक्ष था, लेकिन अभी चेंज होकर कौन बन गए हैं? आर के एस भदौरिया, यह छब्बीसवें नंबर के वायुसेना अध्यक्ष बने हैं। नौसेना अध्यक्ष करमवीर सिंह, ठीक है, कौन है? करमवीर सिंह और यह चौबीसवें नंबर के सेना अध्यक्ष, नौसेना अध्यक्ष है, ठीक है। इसी प्रकार थल सेना अध्यक्ष, तो सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख में तीन आता है, एक वायुसेना अध्यक्ष, एक नौसेना अध्यक्ष और एक थल सेना अध्यक्ष, तीनों से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वायुसेना अध्यक्ष आर के एस भदौरिया, नौसेना अध्यक्ष करमवीर सिंह और थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवाने। मनोज मुकुंद नरवाने जो कि पहले कौन था? बिपिन रावत। पहले था थल सेना अध्यक्ष बिपिन रावत और बिपिन रावत अभी चेंज होकर के बन हो गए हैं मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है। मनोज मुकुंद नरवाने जो है थल सेना अध्यक्ष अभी हो गए, यह जो है अट्ठाईसवें नंबर के थल सेना अध्यक्ष है। तो यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि अभी इसका हाल ही फिलहाल में चेंजेज हुआ है, तो इसको नोट लगा के रखिएगा, ठीक है। थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवाने अट्ठाईसवें नंबर के हैं, ठीक है। चलिए सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख, और एक चीज़ जानिएगा कि सशस्त्र सेना जो होता है, तीनों सशस्त्र सेनाओं का हेड कौन होता है? तो हमारे राष्ट्रपति होते हैं, ये आपको याद रखना है, ये हम आपको याद रखना है। कौन होते हैं? राष्ट्रपति। तीनों सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख कौन होते हैं? राष्ट्रपति होता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे अब हम लोग देखेंगे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है। तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? कैग बोलते हैं, सी ए जी, कैग, ठीक है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिसको कि हम लोग कैग बोलते हैं, और वर्तमान में यह है अभी गिरीश चंद्र मुर्मू, और यह चौदहवें नंबर के कैग बन गए हैं। तो यहाँ पर चेंजेज हुए हैं, ठीक है।
पहले कैग था आपका राजीव महर्षि, तो यहाँ पर चेंज होकर गिरीश चंद्र मुर्मू हो गया है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग नोट लगा के रख लीजिए, क्योंकि हो सकता है यह क्वेश्चन पूछ दे आपको एग्जाम में, ठीक है। तो यह करंट अफेयर का एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग को नोट लगा के रखना है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है, गिरीश चंद्र मुर्मू कैग। और इसकी कार्यकाल कितने वर्षों की होती है, छः वर्षों की होती है, तो आप लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए उसी प्रकार महालेखा नियंत्रक एक होता है, एक होता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो कि हो, जो कि अभी वर्तमान में है गिरीश चंद्र मुर्मू। इसी प्रकार एक होता है महालेखा नियंत्रक जो कि है सोमा राय वर्मन। तो वर्तमान में महालेखा नियंत्रक कौन है, सोमा राय वर्मन, तो ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो है जिस इसी तरह मैं जैसे जैसे करंट अफेयर आप लोग को अपलोड करता रहूँगा आप लोगों को तुरंत जो है मिलता रहेगा, ठीक है। आपका NTPC और group D का अगर कोई आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो उसका भी आपका टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन कवर कराया जा रहा है, तो आप लोग उसको भी ध्यान में देखें देखिए, ठीक है। साइंस का आपका जो है रीजनिंग का और जीके जीएस का ये सारे कराया जा रहा है, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं, अब अब देखते हैं हम लोग प्रमुख सचिव के बारे में, ठीक है, कि वर्तमान में अभी भारत के प्रमुख सचिव कौन कौन से हैं, ठीक है, कौन कौन से पद के सचिव कौन कौन है, ठीक है, ये देखना है। अब देखिए प्रमुख सचिव बहुत सारे होते हैं, एक कैबिनेट सचिव होते हैं, तो कैबिनेट सचिव अभी हम लोग का है राजीव गाबा। भारत के कैबिनेट सचिव कौन है, राजीव गाबा। उसी प्रकार प्रधानमंत्री का सचिव होता है, प्रधानमंत्री का सचिव है भास्कर खुलबे, और प्रधानमंत्री का एक होता है प्रधान सचिव, एक होता है प्रधानमंत्री का सचिव जो कि है भास्कर खुलबे, एक होता है प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव जो कि है पी के मिश्रा। तो यह अभी बदल गए हैं, ठीक है, पहले दूसरा था, ठीक है, अभी जो है प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव चेंज चेंज होकर के पी के मिश्रा हो गए हैं, तो इसको आप लोग ध्यान में रखिए, हो सकता है क्वेश्चन में पूछा जाए, ठीक है। तो पहले था प्रधानमंत्री, यहाँ पर प्रमुख सचिव में क्या हो गया, कैबिनेट सचिव हो गया राजीव गाबा, और प्रधानमंत्री का सचिव हो गया भास्कर खुलबे, प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव हो गया पी के मिश्रा। तो आप लोग को ध्यान में रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं बार बार बता रहा हूँ कि दो बार मैं रिपीट इसलिए करता हूँ ताकि आप लोग को वीडियो देखने के साथ साथ ही याद हो जाए, तो आप लोग जो है इरिटेट नहीं होइएगा, ठीक है। चलिए प्रमुख सचिव के बारे में अब देखते हैं। रक्षा वित्त वित्त सचिव, प्रमुख सचिव में अब फिर देखते हैं रक्षा वित्त सचिव। तो एक होता है रक्षा वित्त सचिव जो कि है गार्गी कौल। कौन है? गार्गी कौल। हमारे अभी रक्षा वित्त सचिव कौन है? गार्गी कौल है, ठीक है। डिफेंस फाइनेंशियल सेक्रेटरी, ठीक है, रक्षा वित्त सचिव, डिफेंस फाइनेंशियल सेक्रेटरी कौन है अभी? गार्गी कौल है, तो आप लोग को ध्यान में रखना है। दूसरा होता है एक रक्षा सचिव, एक होता है रक्षा वित्त सचिव जो कि है गार्गी कौल, और एक होता है रक्षा सचिव यानी कि डिफेंस डिफेंस सेक्रेटरी। तो अभी वो कौन है, डिफेंस सेक्रेटरी कौन है? तो अजय कुमार, ठीक है, अजय कुमार हमारे डिफेंस सेक्रेटरी है। एक होता है सिर्फ फाइनेंशियल सेक्रेटरी यानी कि वित्त सचिव, वो है अजय भूषण पांडे। देखिए तीनों में कंफ्यूजन नहीं करना है, तीनों में कंफ्यूजन नहीं करना है। एक होता है आपका रक्षा वित्त सचिव जो कि है गार्गी कौल, और दूसरा होता है रक्षा सचिव, वित्त नहीं होता है इसमें, रक्षा सचिव वो है अजय कुमार। और एक सिर्फ होता है वित्त सचिव यानी कि फाइनेंशियल सेक्रेटरी, यह है अजय भूषण पांडे, ठीक है। तो ध्यान में रखना है, रक्षा सचिव कौन है तो अजय भूषण पांडे, रक्षा सचिव कौन है तो वह है आपका अजय कुमार, और रक्षा वित्त सचिव कौन है गार्गी कौल। रक्षा वित्त सचिव गार्गी कौल, रक्षा सचिव अजय कुमार, और वित्त सचिव पूछा जाए यानी फाइनेंशियल सेक्रेटरी तो वह है अजय भूषण पांडे, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है आपके पास प्रमुख सचिव में ही है राजस्व सचिव। राजस्व सचिव कौन है अभी तो अजय भूषण पांडे। तो देखिए यहाँ पर एक था वित्त सचिव जो कि कौन था अजय भूषण पांडे, और यहाँ पर राजस्व सचिव कौन है अजय भूषण पांडे। तो ध्यान में रखिएगा दोनों सेम ही है, ठीक है। राजस्व सचिव और वित्त सचिव दोनों एक ही है, कौन है अजय भूषण पांडे, ठीक है। गृह सचिव कौन है अजय कुमार भल्ला। अभी वर्तमान में हमारे भारत के गृह सचिव जो है होम सेक्रेटरी वह है अजय कुमार भल्ला, और यह अभी चेंज हुआ है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। हो सकता है यह क्वेश्चन आ जाए कि वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है तो अजय कुमार भल्ला है। वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है हर्षवर्धन श्रृंगला, ठीक है। पहले था विदेश सचिव कौन विजय केशव गोखले था, लेकिन वर्तमान में अभी कौन है हर्षवर्धन श्रृंगला। तो यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि यह जो अभी चेंज हुआ है, ठीक है, यह क्वेश्चन भी चेंज हुआ है। तो चेंज हुआ क्वेश्चन अधिकतर पूछता है रेलवे में, ठीक है, चाहे कोई भी एग्जाम हो Current affairs में चेंज हुआ क्वेश्चन अधिकतर पूछता है। तो वर्तमान में भी होम सेक्रेटरी गृह सचिव जो है अजय कुमार भल्ला है और विदेश सचिव है हर्षवर्धन श्रृंगला, ठीक है। राजस्व सचिव अजय भूषण पांडे, वित्त सचिव अजय भूषण पांडे। चलिए अगला देखते हैं, अब प्रमुख सलाहकार के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले आता है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है अभी अजीत डोभाल है, अजीत डोभाल, ठीक है। नेशनल डिफेंस एडवाइजर को एडवाइजर कौन है अजीत डोभाल है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो हो जाएगा अजीत डोभाल, ठीक है, अजीत डोभाल हो जाएगा। तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है अभी अजीत डोभाल है। उप राष्ट्रीय सुरक्षा कौन है राष्ट्र उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है दत्ता पटसलगीकर। तो दो यहाँ पर है, एक राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, एक उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। अगर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पूछा जाए तो अजीत डोभाल होगा, और अगर आपसे उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के बारे में पूछा जाए तो दत्ता पटसलगी पटसलगीकर, ठीक है, पटसलगीकर जो है आपका उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है। इसी प्रकार रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार कौन है वैज्ञानिक सलाहकार, ठीक है, साइंटिफिक एडवाइजर, ठीक है, किसका डिफेंस मिनिस्टर का, यानी कि रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार कौन है जी सतीश रेड्डी है। तो तीनों को ध्यान में रखना है। पहला आपका है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार दत्ता पटसलगीकर पटसलगीकर, उसके बाद रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार जी सतीश रेड्डी, ठीक है। तो तीनों को ध्यान में रखना है। अगला है आपके पास प्रमुख सलाहकार में ही भारत सरकार का मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार। एक था रक्षा, ठीक है, रक्षा मंत्री का सलाहकार, ठीक है, एक था रक्षा मंत्री का वैज्ञानिक सलाहकार, और यहाँ पर एक है भारत सरकार का मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार। रक्षा मंत्री का जो वैज्ञानिक सलाहकार था वह कौन था जी सतीश रेड्डी, ठीक है। उसी प्रकार आपका भारत सरकार का जो मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार है वह है विजय केस विजय राघवन, ठीक है। तो आपका अगर पूछा जाए कि रक्षा मंत्री का मुख्य, रक्षा मंत्री का वैज्ञानिक सलाहकार कौन है तो वह होगा जी सतीश रेड्डी। और पूछा जाए भारत सरकार का मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है तो वह है विजय राघवन। विजय राघवन जो है भारत सरकार का मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार है, आपको ध्यान में रखना है। केंद्र सरकार का मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो केंद्र सरकार का मुख्य आर्थिक सलाहकार है श्री कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। केंद्र सरकार का मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? श्री कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो यह भी आपको ध्यान में रखना है कि केंद्र सरकार का अगर आर्थिक सलाहकार पूछे तो यह कौन होता है? श्री कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है, ठीक है। आपका सलाहकार से यहाँ पर खत्म होता है, कौन कौन सी चीज़ का सलाहकार है यह यहाँ पर खत्म होता है। अब आगे देखते हैं हम लोग, केंद्र सरकार का जो अगर पूछा जाए सलाहकार कौन है तो केंद्र सरकार का मुख्य आर्थिक आर्थिक सलाहकार अगर पूछा जाए, यहाँ पर ध्यान में रखना है थोड़ा सा डिप है, मतलब फाइनेंस आर्थिक सलाहकार इकोनॉमिकल एडवाइजर पूछा जाए तब होगा कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, ठीक है। अगर भारत सरकार का वैज्ञानिक सलाहकार पूछा जाएगा तो विजय राघवन। रक्षा मंत्री का वैज्ञानिक सलाहकार कौन है तो आपका जी सतीश रेड्डी, ठीक है। उसी प्रकार अब नीति आयोग के बारे में देखते हैं, ठीक है। नीति आयोग, नीति आयोग में हम लोग देखना है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है तो भारत के प्रधानमंत्री ही कौन होते हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। उप उपाध्यक्ष कौन होता है नीति आयोग का, तो अभी वर्तमान में उपाध्यक्ष है नीति आयोग का राजीव, डॉक्टर राजीव कुमार। उसी प्रकार अमिताभ कांत जो है नीति आयोग का सीईओ है। तो तीनों को ध्यान में रखना है। नीति आयोग में तीन चीज़ से ही पूछा जाता है, या तो उसका अध्यक्ष पूछेगा या फिर उसका उपाध्यक्ष पूछेगा या फिर सीईओ। तो वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? डॉक्टर राजीव कुमार। और वर्तमान में सीईओ कौन है नीति आयोग का तो अमिताभ कांत है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब आगे है गुप्तचर एवं जांच संगठनों के प्रमुख। तो गुप्तचर एवं जांच संगठनों के प्रमुख से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर में कई क्वेश्चन पूछे गए हैं Current affairs से इस तरह, तो आप लोग को यहाँ पर भी ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का प्रमुख कौन होता है? यह है संजय कोठारी। वर्तमान में अभी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का सीवीसी यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का प्रमुख है संजय कोठारी। उसी प्रकार केंद्रीय सतर्कता आयोग का सतर्कता आयुक्त अगर पूछा जाए तो वह है सुरेश एन पटेल। देखिए दोनों में कंफ्यूजन नहीं करना है, एक है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का प्रमुख जो कि है संजय कोठारी, उसी प्रकार एक है केंद्रीय सतर्कता आयोग का सतर्कता आयुक्त, ठीक है। अगर आयुक्त पूछा जाए, केंद्रीय सतर्कता आयोग का आयुक्त पूछा जाए तो सुरेश एन पटेल है, और उसी प्रकार केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का प्रमुख पूछा जाए तो वह है संजय कोठारी। दोनों को ध्यान रखना। एक होता है सी आई एस, ठीक है, सी आई सी यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन, ठीक है, मुख्य सूचना आयुक्त। तो मुख्य सूचना आयुक्त कौन होता है? अभी वर्तमान में है विमल जुल्का। विमल जुल्का अभी वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी। बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है Current affairs से कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक अभी वर्तमान में कौन है, तो गाइस इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो निदेशक है अभी वर्तमान में हुआ है अरविंद कुमार। कौन है? अरविंद कुमार जो है इंटेलिजेंस ब्यूरो का वर्तमान में निदेशक है। उसी प्रकार पिछले बार ही आपका रेलवे में यह पूछा गया था कि रिसर्च एवं एनालिसिस विंग का निदेशक कौन है वर्तमान में, तो सामंत गोयल। कौन है? सामंत गोयल है वर्तमान में रिसर्च एवं analysis wing R A W यानी कि राव का निदेशक कौन है? सामंत गोयल है। सीबीआई केंद्रीय जांच ब्यूरो, ठीक है, केंद्रीय जांच ब्यूरो का निदेशक कौन है वर्तमान में? तो केंद्र जांच ब्यूरो का निदेशक है ऋषि कुमार शुक्ला। कौन है? सीबीआई का अभी वर्तमान में निदेशक कौन है? Rishi Kumar Shukla. Central bureau of investigation, ठीक है, CBI central bureau of investigation का वर्तमान में निदेशक कौन है? ऋषि कुमार शुक्ला है। तो तीनों को याद रखना है। इंटेलिजेंस ब्यूरो का निदेशक पूछा जाए तो अरविंद कुमार होगा, अगर रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का पूछा जाए तो सामंत गोयल होगा। उसी प्रकार केंद्रीय जांच ब्यूरो का पूछा जाए का निदेशक कौन है तो ऋषि कुमार शुक्ला है। चलिए आगे देखते हैं, अर्धसैनिक बलों के प्रमुख के बारे में जानते हैं। एसएसबी सशस्त्र सीमा बल, सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक कौन है? तो कुमार राजेश चंद्र। कुमार राजेश चंद्र जो है सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक है अभी वर्तमान में, ठीक है। उसी प्रकार बॉर्डर सेक्रेटरी फोर्स यानी सीमा सुरक्षा बल, सीमा सुरक्षा बल के वर्तमान में निदेशक कौन है? राकेश अस्थाना। राकेश अस्थाना अभी वर्तमान में है सीमा सुरक्षा बल के निदेशक। और इसको आप लोग को नोट करके रखना है क्योंकि अभी ये हाल फिलहाल चेंज हुए हैं बीएसएफ के महानिदेशक, और कौन बने हैं? तो राकेश अस्थाना। उसी प्रकार सीआरपीएफ यानी कि केंद्रीय reserve, central reserve police force, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक कौन है? आनंद प्रकाश महेश्वरी। आनंद प्रकाश महेश्वरी वर्तमान में भी है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक। तो सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक है कुमार राजेश चंद्र और सीमा सुरक्षा बल के निदेशक है अभी राकेश अस्थाना जो कि अभी हाल ही में बने हैं। और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के वर्तमान में अध्यक्ष अभी जो महानिदेशक बने हैं वह है आनंद कुमार महेश्वरी। तो तीनों को ध्यान में रखना है। उसी प्रकार C I S F central industrial security force यानी कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? तो राजेश रंजन। तो देखिए यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन है कि राकेश अस्थाना भी है जैसे कि बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का महानिदेशक, उसी प्रकार यहाँ पर राजेश चंद्र है आपका सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक। एक यहाँ पर और राजेश दिया हुआ है, देखिए राजेश रंजन, तो दोनों को ध्यान में रखिएगा। राजेश अगर चंद्र दे, कुमार राजेश चंद्र दे तो वह है सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक। और अगर पूछा जाए आपको औद्योगिक सुरक्षा बल का महानिदेशक, ठीक है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का महानिदेशक महानिदेशक तो इसमें होगा राजेश रंजन, ठीक है, इसमें क्या होगा? राजेश रंजन होगा, लेकिन यहाँ पर क्या है? राजेश चंद्र है। तो सशस्त्र सीमा बल में बल का वर्तमान महानिदेशक है राजेश चंद्र और अभी जो है वर्तमान में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का महानिदेशक है राजेश रंजन। उसी प्रकार नेशनल कैडेट कोर का वर्तमान में अध्यक्ष अभी महानिदेशक कौन है? राजीव चोपड़ा है। कौन है? राजीव चोपड़ा। इसी प्रकार भारतीय तटरक्षक बल यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड के जो वर्तमान में महानिदेशक है वह है कृष्ण कृष्ण स्वामी नटराजन। कृष्ण स्वामी नटराजन। तो तीनों को याद रखना इधर। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का महानिदेशक है राजेश रंजन, राष्ट्रीय कैडेट कोर का महानिदेशक है राजीव चोपड़ा और आपका आईसीजी यानी कि भारतीय तटरक्षक बल का भी महानिदेशक है कृष्ण स्वामी नटराजन, ठीक है। तो दोनों को ध्यान में रखना है। और है अब रेलवे पुलिस फोर्स यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ठीक है, रेलवे सुरक्षा बल, तो रेलवे सुरक्षा बल का वर्तमान महानिदेशक कौन है? अरुण कुमार है। उसी प्रकार NSG national national secretary guard यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का वर्तमान निदेशक कौन है? अनूप कुमार सिंह है। अनूप कुमार सिंह जो है वर्तमान में अभी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का महानिदेशक है। उसी प्रकार रेलवे सुरक्षा बल का वर्तमान में महानिदेशक कौन है? अरुण कुमार। अब है यहाँ पर राष्ट्रीय आपदा प्रक्रिया बल, राष्ट्रीय आपदा प्रक्रिया बल एनडीआरएफ, तो एनडीआरएफ का वर्तमान में महानिदेशक कौन है? सत्यनारायण प्रसाद है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे है आपके पास संघ लोक सेवा आयोग। तो संघ लोक सेवा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? प्रदीप कुमार जोशी। संघ लोक सेवा आयोग जिसको हम लोग यूपीएससी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? यूपीएससी। इसका वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? प्रदीप कुमार जोशी। प्रदीप कुमार जोशी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं। उसी प्रकार राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? राकेश रेखा शर्मा है। और सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष है अशोक कुमार माथुर, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना है, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं क्या है। आगे आपका है प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष। अब प्रमुख आयोग के बारे में देखेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ पर कुछ आयोग, तो उसी प्रकार पंद्रहवें वित्त आयोग, जैसे कि सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष है अशोक कुमार माथुर, उसी प्रकार पंद्रहवें वित्त आयोग, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। एन के सिंह है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। और चौदहवें अगर वित्त आयोग के अध्यक्ष पूछा जाए तो वह थे पूर्व में चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वह था Y V Reddy. Y V Reddy चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है, लेकिन अभी वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है एन के सिंह, ध्यान में रखना है, ठीक है गाइस। अगला है आपके पास भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष यानी कि इंडियन कॉम्पिटिटिव का, ठीक है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष कौन है? अशोक कुमार गुप्ता। देखिए एक था अशोक कुमार माथुर, एक यहाँ पर अशोक कुमार गुप्ता, तो कंफ्यूजन नहीं करना है। सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष पूछा जाए तो वह था अशोक कुमार माथुर, और अगर पूछा जाए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष तो यह अशोक कुमार गुप्ता, ठीक है। इसी प्रकार राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो H L Dattu. H L Dattu जो कि बहुत पहले से बने हुए हैं अभी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष, तो एच एल दत्तू है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। और यह क्वेश्चन एक बार आया भी था कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वर्तमान में कौन है, तो वह था एच एल दत्तू, अभी भी है एच एल दत्तू, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष है भगवान लाल साहनी। देखिए भगवान लाल साहनी जो है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष है, आपको ध्यान में रखना है। इक्कीसवें विधि आयोग का अध्यक्ष पूछा जाए तो बलबीर सिंह चौहान। इक्कीसवें विधि आयोग का अध्यक्ष कौन है? बलबीर सिंह चौहान है, ठीक है। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? बलबीर सिंह चौहान। उसी प्रकार कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एसएससी का अध्यक्ष अभी कौन है? ब्रजराज शर्मा। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी का अध्यक्ष कौन है? वरदराज शर्मा। तो पिछड़े राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष है अभी वर्तमान में भगवान लाल साहनी। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष है बलबीर सिंह चौहान और कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष ब्रजराज शर्मा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष अभी नंद कुमार साई। कौन है? नंद कुमार साई जो है अभी वर्तमान में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष है। उसी प्रकार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष अभी है रामशंकर कठेरिया। रामशंकर कठेरिया अगर एससी यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति का आयोग का अध्यक्ष पूछा जाए तो रामशंकर कठोरिया, और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष पूछा जाए तो वह है नंद कुमार साई। उसी प्रकार अल्पसंख्यक आयोग का वर्तमान में भी अध्यक्ष कौन है? हसन रिजवी। हसन रिजवी अभी वर्तमान में अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष है। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग कुछ भर्ती एवं भर्ती बोर्ड और समिति के बारे में, ठीक है। कुछ भर्ती बोर्ड एवं समितियां जो है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो रेलवे बोर्ड, अभी रेलवे बोर्ड का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? वह है वी के यादव, विनोद कुमार यादव। कौन है? विनोद कुमार यादव अभी वर्तमान में रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष है। उसी प्रकार सेबी यानी कि भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय विनिमय बोर्ड का अभी जो वर्तमान में है अध्यक्ष है वह है अजय त्यागी। कौन है? अजय त्यागी जो है वर्तमान में सेबी का अध्यक्ष है। और केंद्रीय फिल्म प्रसारण बोर्ड, केंद्रीय फिल्म प्रसारण बोर्ड का अभी वर्तमान में अध्यक्ष है रविंद्र भास्कर, रविंद्र भाकर, ठीक है। और ये अभी हाल फिलहाल में चेंज हुए हैं तो इसको ध्यान में रखना हो सकता है या क्वेश्चन पूछा जाए। रविंद्र भाकर जो है केंद्रीय फिल्म प्रसारण बोर्ड का अभी वर्तमान में अध्यक्ष बने हैं, ठीक है गाइज। उसके बाद अब आगे चलते हैं। आगे आपका है केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड। तो केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड का अभी वर्तमान में अध्यक्ष है अजय तिर्के। कौन है? अजय तिर्के वर्तमान में केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं। उसी प्रकार केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, एक होता है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड और एक होता है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर बोर्ड। यानी कि प्रत्यक्ष कर बोर्ड मतलब क्या हो गया? Direct tax, direct tax board हो गया, और एक हो गया आपका indirect tax, indirect tax board, ठीक है। तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का अध्यक्ष अभी है प्रमोद चंद्र मोदी और केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर बोर्ड का अध्यक्ष है एम अजीत कुमार। एम अजीत कुमार जो है अभी वर्तमान में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड का अध्यक्ष है। यहाँ पर गलती से प्रत्यक्ष ही लिखा गया है तो इसको आप लोग को काट करके कॉपी में अप्रत्यक्ष कर लेना है, ठीक है। तो केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड का वर्तमान में अध्यक्ष है एम अजीत कुमार। उसी प्रकार केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का अभी अध्यक्ष है प्रमोद चंद्र मोदी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे है आपका, तो गाइस जितना भी आपका क्वेश्चन बन रहा था वर्तमान में कौन क्या है से, ठीक है, आपका मैं टॉपिक वाइज कवर कर दिया, जैसे कि भारतीय बोर्ड समिति, ठीक है, आपका न्यायिक प्रमुख कौन है, संवैधानिक प्रमुख कौन है, तो इस तरह से मैं यहाँ पर कवर करा चुका हूँ आपका। और आपका जो कुछ भी छूट चुका है, जैसे कि कुछ छूटा हुआ है आपका, जैसे मैं आपको बता दूंगा जब पार्ट टू आएगा, ठीक है, इसका पार्ट टू जब आएगा उसमें आपको मैं बता दूंगा क्या क्या आपका छूटा है वो सारे, जैसे कि आपका कुछ खेल से रिलेटेड संगठन का अध्यक्ष कौन है, ये सब सारे में आपको जो है, जैसे प्रमुख कंपनी है एयरटेल कंपनी हो गया, चाहे फिर आपका NTPC हो गया, ये सब का अध्यक्ष अभी वर्तमान में कौन है, सीईओ कौन है, वो सारे में जो है सेकंड पार्ट में अपलोड कर देंगे, तो आप लोग जो है उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल पर बने रहिएगा, ठीक है। तो थैंक यू गाइज, कैसा लगा वीडियो आप लोग जरूर बताइएगा। अब यहाँ से आप लोग को मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ, यहाँ से मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि वर्तमान में अभी, अभी वर्तमान में, वर्तमान में अभी केंद्रीय मतलब कि महाधिवक्ता कौन है, वर्तमान में अभी महाधिवक्ता, भारत के वर्तमान में महाधिवक्ता अभी कौन है आपको बताना है, ठीक है। वर्तमान में भारत के महाधिवक्ता कौन है, और दूसरा क्वेश्चन अभी वर्तमान में भारत के कैग, सी ए जी, कैग कौन है, ठीक है, आपको ये भी बताना है। दोनों का आंसर आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो थैंक यू गाइज।